Hello friends, welcome to food by Ragini. तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ मशरूम की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं गारंटी देती हूँ कि जब आप ये मशरूम की रेसिपी खाएंगे ना तो आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे। ये इतना टेस्टी लगता है। मैं जब इसको बना रही थी ना तो मेरा बेटा कह रहा है कि मम्मी चिकन बना रही हो क्या। तो चलिए फटाफट से इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम मसाले रेडी करेंगे। तो मिक्सर के छोटे वाले जार में ये देखिए हमें एक बड़ा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच हमें काली मिर्च और ये देखिए दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी जावित्री और दालचीनी, खड़े मसाले हमें लेने हैं। तो इन सबको एकदम पाउडर फॉर्म में हमें ग्राइंड कर लेना है, ठीक है, बिना पानी की हेल्प से। तो ये देखिए मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने ढाई सौ ग्राम मशरूम लिया है, बिल्कुल फ्रेश और एकदम अच्छी क्वालिटी के मशरूम ले, ठीक है। और जो बड़े मशरूम हैं उनको क्या करना है कि उनको हमें चार हिस्सों में कट करना है और जो छोटे हैं उनको हम सिर्फ दो पार्ट में कट करेंगे, ठीक है, क्योंकि जब ये पकते हैं ना तो ये सिकुड़ के थोड़े से छोटे हो जाते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग आप कट कर लें। तो मशरूम को वॉश करने के लिए मैंने क्या किया था, हल्का गुनगुना पानी किया और उसमें मैंने डाल दिया पाँच मिनट के लिए और पाँच मिनट बाद हल्के से रब करके अच्छे से हमें वॉश कर लेना है मशरूम को, ठीक है। तो ये देखिए मैंने सारे मशरूम को कट कर लिया है। बहुत ही जो ख़राब लगे ना वो आप साइड में उसको कट करके निकाल लीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस में कट कर लिया है। तो हमें इस रेसिपी में चार प्याज की ज़रूरत लगेगी, ठीक है। तो उसको ऐसे स्लाइस में हमें कट कर लेना है। तो अब यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप दो बड़े चम्मच सरसों का ही तेल लें। ये रेसिपी जो है ना सरसों के तेल में बहुत अच्छी आती है। तो मैंने चार छोटी लाल मिर्च और दो तेज पत्ते लिए हैं और जब ये हल्का सा तड़क जाए ना तब इसमें हम जो कटी हुई प्याज थी इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैंने सारी प्याज को डाल दिया है प्रेशर कुकर में। तो ये रेसिपी आप प्रेशर कुकर में ही बनाइए, बहुत फटाफट बनेगी, सिर्फ 10 मिनट लगेंगे इसको बनाने में और टेस्टी तो इतना बनेगा ना कि आप खुद जब खाएंगे तो यकीन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे आठ दस कलियाँ लहसुन की छीली हुई डाल दी है। ऐसे हमें होल ही डालना है, हमें कूटना वगैरह नहीं है। और यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ। ये अदरक लहसुन का पेस्ट मेरे चैनल पे है, आप वहाँ जाके विजिट कर सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसकी लिंक दे दूँगी, आप जाके वहाँ चेक कर लेना। ये पूरे एक महीने तक आप फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो ये जब हल्के से प्याज अच्छे से भून जाए ना, कलर हल्का चेंज हो जाए, तब उसके बाद हम इसमें एक बड़ा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हमें हल्दी और ये जो मसाला हमने पीस के रखा था ना, बस उस मसाले को ऐड करना है और अच्छे से हमें भुनना है। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को मैंने लो कर दिया था ताकि मसाले जो है वो जले नहीं, ठीक है। तो अब इसमें मॉइस्चर लाने के लिए हम पानी नहीं डालेंगे। तो इसमें मैंने एक कटोरी फ्रेश मटर डाली है। ये ऑप्शनल है, अगर आप मटर डालना नहीं चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आजकल सीजन है तो मटर डाल के जब ये रेसिपी बनेगी ना तो और मज़ेदार होती है ये रेसिपी। तो चलिए मशरूम को ऐड कर लेते हैं और साथ ही इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, ठीक है।
तो अब हमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो मशरूम होता है ना उसमें ऑलरेडी इतना मॉइस्चर होता है कि वो पानी छोड़ेगा। तो अब हमें बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे ढक करके कुकर को क्या करना है कि इसको अच्छे से पकाना है। लेकिन उससे पहले मैंने देखिए एक हरी मिर्च को ऐसे दो पीसेस में कट करके मैंने डाल दिया है। आपको अगर और तीखा पसंद है तो आप अपने हिसाब से और मिर्च को घटा बढ़ा सकते हैं। तो चलिए अब प्रेशर कुकर को अब हम ऐसे ही ऊपर से ढक देते हैं। हमें लिड नहीं लगाना है, बस ऊपर से ही रखना है और थोड़े थोड़े देर पे हमें इसको चलाते रहना है। एकदम बढ़िया से इसकी भुनाई करनी है। तो भुनाई में कोई कंजूसी ना करें, बहुत ही अच्छे से भुने। कब तक भुनना है हमें? जब तक कि इसमें से तेल जो है वो सेपरेट न होने लगे तब तक हमें इसकी एकदम बढ़िया से भुनाई करनी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं अब इसमें जो है थोड़ा-थोड़ा तेल छोड़ना शुरू हो गया है, लेकिन मसाले भी हमारे जो है ना देखिए हल्के से चिपक रहे हैं। तो अगर आपसे मैनेज ना हो तो आप हल्का सा इसमें पानी डाल दें और डाल के फिर मसालों को भूनें, ठीक है। लेकिन मैंने नहीं डाला, मैंने ऐसे ही कम आंच पे इसको बढ़िया से भुना। तो अब मैंने ये छोटी कटोरी से मैंने तीन कटोरी इसमें पानी डाला है। तो आप अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें ग्रेवी नहीं लगती है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये लटपटा ही बनेगा। तो चलिए अब इसको बंद कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पे इसको दो सीटी आने तक हम पका लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक सीटी लग चुकी है, आपको दिख रहा है। मैंने वीडियो को स्किप कर करके दिखाया है, इसलिए फटाफट से सीटी दिख रही है, तो आप ऐसा ना करें, ठीक है। तो चलिए अब जब प्रेशर एकदम अच्छे से निकल जाए ना प्रेशर कुकर का, तभी हमें ढक्कन को खोलना है। तो ये लीजिए हमारी इतनी टेस्टी सब्जी बनके रेडी है। यार इसकी महक तो इतनी बढ़िया पूरे किचन में फैली हुई है ना, मैं आपको क्या ही बताऊं, इतनी बढ़िया बनी हुई है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, ये mashroom do pyaza की रेसिपी है और एक बार जब आप इस रेसिपी को बना लेंगे ना इन जाड़ों में, तो आप बार-बार इस रेसिपी को बनाना चाहेंगे, आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। आपको इतना बढ़िया लगेगा ये। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए दिखने में तो बिल्कुल चिकन जैसा ही लग रहा है, लग रहा है कि नहीं लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो अब आप इसको चावल या रोटी जिस चीज़ के साथ खाना चाहे उस चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये रेसिपी? अगर आपको ये मेरी रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर देना। तो चलिए मिलते हैं फिर एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.